हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल, एक बार फिर से गाइस स्वागत है आपका हमारे नए ब्लॉग में। तो शुरुआत सुबह सुबह खेत से हो रही है और खेत में ना सुबह सुबह मैं ब्रेकफास्ट के लिए सब्जी उठा रहा हूँ। और सब्जी क्या है तो ये ना सरसों का साग है जो कि सर्दियों के महीने में उगता है सिर्फ, और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होता है। तो मैं अंदर गया था, मैंने कहा कि ब्रेकफास्ट करना है, तो मुझे कहते हैं कि खाना तो पक गया है लेकिन सब्जी बनाने के लिए नहीं है, तो एक काम कर नीचे जाओ और खेत से सब्जी उठाकर लेकर आओ। तो मैं आया सब्जी लेने और मैंने सब्जी थैला लगभग आधा मैंने भर दिया है। तो ये ना हरी हरी पत्तियाँ जो है सरसों के साग की काफ़ी ज़्यादा टेस्टी रहती है। तो जल्दी से इसको उठाते हैं फटाफट एंड चलते हैं और इसको पकाएंगे मस्त मक्की की रोटी के साथ, लस्सी लेकर घी डाल के ना सरसों के साग के साथ खाएंगे तो मज़ा ही आने वाला है। तो चलो उठाता हूँ इसको जल्दी जल्दी एंड फिर बनाने के बाद करते हैं ब्रेकफास्ट और मिलते हैं उसके बाद। तो चूल्हे पे दोस्तों यहाँ पे गर्मा गर्म सब्जी जो हमने लाई थी अभी वो पक्के तैयार हो चुकी है। अब फटाफट ये मक्की की रोटियाँ हैं, इसको यहाँ आग में सेक देंगे हम, बिल्कुल करारा करेंगे एंड उसके बाद खाते हैं। तो गाइज ये अपना ब्रेकफास्ट तैयार हो चुका है, अब करते हैं ब्रेकफास्ट। मज़ा आने वाला है, सब्जी ना ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और मक्की की रोटी एकदम करारी कर दी मैंने। हम्म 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 ये चीज़। तो गाइस ब्रेकफास्ट तो हो गया डन, लेकिन मौसम ने ना एकदम से करवट बदल लिया है। तो सामने बिल्कुल काले काले बादल से आ गए हैं, ऐसा लग रहा है कि कुछ ही देर में ना बारिश होने वाली है तगड़ी वाली, और ठंड भी बढ़ गई है। आप देख सकते हो मैंने भी टोपी वगैरह जो है पहन ली है। तो एक्चुअली मैं तो नहा रहा था, तो उसके बाद ना थोड़ा मैं सोचा कपड़े पहन लेते, वरना हवा वगैरह लगी तो शायद बीमार ना हो जाऊँ कहीं। तो यहाँ देखोगे ना सामने देखो पूरा भयंकर हो रखा है सारा सीन, ऐसा लग रहा है कि सीधे बर्फ़ गिरने वाली है। एंड अभी ना यहाँ पे थोड़ी सी सफाई वगैरह कर रहे थे मैं और मम्मी, तो यहाँ पे थोड़ा क्लीनिंग वगैरह करी ले। एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे गाइस ये मिट्टी है जो कि देखने में बिल्कुल ना ऐसे पत्थर की तरह लगती है और हार्ड भी बिल्कुल उसी तरह है। आप देखोगे तो ये, तो इसको ना मैं कुट रहा था सुबह से, इसको ऐसे ऐसे इसके साथ ना ऐसे बिल्कुल बारीक करेंगे, बिल्कुल पतला, जिस आटे की तरह इसको हम बनाने वाले हैं इसके साथ। तो ये देख सकते हो ना बहुत ये बड़े बड़े ढेले थे जिसको मैंने कुट कुट के इतना छोटा कर दिया है। तो अभी भी लेकिन ठीक ठाक है। अब इसमें मिलाएंगे पानी, और इसमें पानी मिलाने के बाद ना इससे एक चीज़ बनाने वाले हैं। शायद पिछले ब्लॉग में आपने देखा होगा कि हमारा जो चूल्हा है ना उसकी हालत बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। तो ये जो मिट्टी है ये काफ़ी दूर से लाई है, हालांकि ये हमारे आसपास होती है बट उसके लिए ना गहरी खुदाई करनी पड़ती है, तो आसानी से ये मिलती नहीं है। तो जहाँ से हमने लाई है ना वो आप देखोगे तो सामने जो पार की धार है, यहाँ से हमने ये मिट्टी लाई थी एक दिन।
फिर इसको दो तीन दिन सुखाया एंड आज जाकर इसको कूटा है। अब शाम को इसमें पानी डालेंगे और कल नहीं परसों जो है हम इसका चूल्हा बनाएंगे। तो हमारे चूल्हे की हालत बेहद ही ख़राब थी, तो चलो इस मिट्टी से अब नया चूल्हा बनने वाला है। तो चूल्हा बनाना भी एक आर्ट होती है जिसके लिए ना ताऊ जी खुद बनाएंगे, वरना हमारे घर में तो किसी को बनाने नहीं आता है। तो चलो जैसे ही इस मिट्टी का चूल्हा बनेगा तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो फिलहाल अभी मम्मी नीचे सब्जी शाम के लिए कुछ और बनाएंगे, तो उसके लिए टमाटर थे यहाँ पे पौधे, तो टमाटर उठाने गए हैं। दोस्तों वक्त हो चुका है रात का और यहाँ पे एक चीज़ है, आपको देखो ये क्या होता है, ये होता है कद्दू। लाइट हमारे यहाँ पे है नहीं क्योंकि बाहर बारिश हो रही है भयंकर, ये देख सकते हो आप। तो लाइट वगैरह तो उड़ गई है हमारे गांव की। तो यहाँ पे ना हम आग के पास बैठे थे, तो ये देखो यहाँ पे ना मम्मी कुछ कर रहे हैं। एक कद्दू था, उसके उसके छोटे छोटे टुकड़े बनाए जा रहे हैं, छोटे तो नहीं है, काफ़ी बड़े आप इसे कह सकते हो, एक पेस्ट्री के जितना। वो ना अब इस पतीले में फिट किया जाएगा और इसको ना पकाने के लिए रख दिया जाएगा आग के ऊपर। तो इस तरह से इसको रखते हैं पूरे पूरे पूरे। तो इसमें थोड़ा सा पानी डालते हैं हल्का सा, जो कि स्टार्टिंग में डाल दिया है, एंड इस तरह से पैक कर देंगे। अब इसको पकाने के लिए रख देंगे आग के ऊपर। तो यहाँ पे एक और है, तो इसको भी थोड़ा सा काटेंगे एंड इस पर चढ़ा देंगे। और ये ना एक आधे घंटे में पानी के भाप से पक के तैयार हो जाएगा। उसके बाद ये ना खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी होता है, इस तरह पानी में बॉईल करके। तो ये देखो बीज के समेत इसमें ना डाल दिया गया है। तो ये जैसे ही पकता है तो मैं आपको दिखाऊंगा उसके बाद गाइस। तो बाहर तो बारिश शुरू हो चुकी है, अब क्या ही बताएं, ऐसा ना हो कि सुबह तक बर्फ़ ही गिर जाए कहीं। तो मैं तो गाइस अंदर से खाना खा कर निकला हूँ अभी अभी, क्योंकि सुबह खाया था और सीधे शाम के टाइम। तो अभी ज़्यादा वक्त हुआ नहीं, हालांकि छः बज रहे हैं, बट अंधेरा तो हो चुका है और बारिश भी आप देख ही सकते हो, बूंदें गिर रही हैं हल्की हल्की, लाइट वगैरह है नहीं। तो आग के पास बैठते हैं क्योंकि ठंड है बाहर बहुत ज़्यादा। तो जैसे ही ये कद्दू पकता है ना उसके बाद दिखाऊंगा मैं, खाने में काफ़ी ज़्यादा मीठा और टेस्टी होता है ये। और इसमें ना मतलब ये बिल्कुल पानी में, पानी के बाष्प से बनेगा, तो कोई ऐसा कुछ इसमें मसाले या ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं होता है, बिल्कुल हर तरीके से ये फ्री होता है। एंड जो भी इसमें विटामिन या मिनरल वगैरह रहते हैं वो हमें हमारी बॉडी को मिल जाते हैं। तो पुराने टाइम में ना बहुत ज़्यादा इनको खाया जाता था, बट आजकल कोई खाता नहीं है। लेकिन मैं तो ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा पसंद करता हूँ, जैसे मक्की की रोटी होगी, ये सब चीज़ें होगी जो कि बिना नमक के बिना किसी चीज़ के बनती है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है तो ये देखो आप देख सकते हो कि कद्दू जो है इसको हम बिब्बड़ बोलते हैं, और ये ना जो इसमें छोटे छोटे पीसेस है इसको बोलते हैं, गर्म है बट निकालेंगे हम इसको बाहर और चेक करेंगे कि मीठा है या कैसा है। तो यहाँ पे ही रख देते हैं। इसके नीचे हार्ड सा इसका जो छिलका होता है वो होता है, एंड ऊपर से ना इसको हटाया जाता है, एंड फिर केक की तरह जो है दोस्तों इसको हम खा सकते हैं। तो ये और भी खाएंगे, लेकिन मैं ना एक निकालता हूँ फ़िलहाल के लिए चेक करने के लिए कि मीठा है या कैसा है। तो इसको हम खाते हैं अब। तो काफ़ी गर्म है, लेकिन एक बार चेक करते हैं कि कैसा बना हुआ है।
तो उतना ज़्यादा मीठा नहीं है ये, लेकिन हाँ काफ़ी हद तक काफ़ी मीठा है। लेकिन गर्म होने के बाद, गर्म है बहुत तो खाया नहीं जाएगा अभी, तो इसको ठंडा होने देते हैं लेकिन है ना काफ़ी ज़्यादा मीठा, और ये पौष्टिक भी बहुत होता है क्योंकि ये भाप से बनी हुई चीज़ है ना, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्थी होता है ये।